Good morning students. My name is Mrs. Madhubala Pahubara. Today I am presenting here class 1 subject mathematics. Lesson number 6 name is time. Time means summit. It should tell us the purpose of further formation in time. We have 3 meditating on, into the establishes 1 small foot or very thick foot. और तीसरी जो पतली है और लबी है इसमें जो स्मॉल जो नेडल है वो आपकी आवर स्काट को शो करती है यार इसका बताती है पत्री और लंगी जो है को इसमें मिनेट को शो करती है, मिनेट का टाइम बताती है और थॉर्ड जो इसमें रिडिट है, पत्री और लंगी वो इसमें सेकंड का टाइम बताती है अभी जो है, स्मॉल है जो प्रल में है और पत्री बारी जो मिनेट की हैं वो तैन है तो इसके means 10 o clock, इसके जो टाइम होना है वो 10 o clock का टाइम दिया रहे है एक जो watch का घड़ी होती है उसमें आपकी 1 से लेकर 3 तब की नंबर होती है So dear students, एक time जो एक समय होता है उसे हम एक दिन को पूरे जो पूरे भगों पीचो है पूर चार भगों पर माण सकते हैं एक है morning time, दूसरा है day time, दूसरा है evening time और चार्था है night time यानि प्राव कसमें Let's start, one day, one means eight, day means दिन, एक दिन में जो hours होते हैं, घंटे होते हैं वो होते हैं 24 hours One day, 24 hours जब 24 घंटे आके complete होते हैं तब आपका एक दिन पूरा होता है One hour, एक घंटा, अब एक घंटा कब complete होता है जब आपके 6060 minutes complete होते हैं Next, one minute, अब one minute कब complete होता है जब आपके 6060 seconds पूरे होते ही complete होते हैं Next, one week, एक सब्ता हम, एक सब्ता हम से कहते हैं जब आपके seven days यानि साथ दिन, साथ दिन आके update होते हैं तो इन साथ दिनों को हम one week कहते हैं Next, one year, one means eight, year means six, एक साल, एक साल में जो months होते हैं यानि मजली होते हैं वो होते हैं 12 months, January to December Next, one year, एक साल में जो days होते हैं, दिनों की समझा होती हैं वो होती है 365 days 365 days, जब आपके complete होते हैं तो एक साल पूरा होता है Now last, one leave year, one leave year means eight साल में जब एक दिन बढ़ जाता है हमारा तो उसमें किते होते हैं, 366 days यानि 346 days जब आपके complete होते हैं तब आपका पूरा होता है one day यानि एक वर्स में एक दिन बढ़ जाता है अब उसका बढ़ता है जब आपका जिस साल आपके February में 28 ही जगा पर 29 days होते हैं So dear students, I hope you listen me carefully and I hope you read, learn this chapter at your home. Thank you.